यह वीडियो कार लवर्स के लिए है जो कार में ट्राविल करना पसंद करते हैं क्योंकि इस वीडियो में हम अन्बोक्सिंग करने वाले हैं डलकेट की तरप से DCD9000X जो के एक सेंगल स्टेरियो है अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्स्राइब करना मद भूलिए और बिना टाइम उल्ट किये चले जड़े अन्बोक्सिंग करने यह वाला बॉक्स में तरप से और यह बहुत जाद अच्छा पैकेजिंग है इसका अब देखते हैं अन्बोक्सिंग करते हैं पैकेजिंग बह और इसके अंदर हमें देखने मिल जाता है डर्केट का बॉक्स यह कुछ ऐसा दिखता है कि पैकेजिंग के बारे में हैं बूलना ही पड़ा है काफी ज्यादा अच्छा पैकेजिंग है इसका अब बिना टाइम उल्ट की बॉक्स को भी खोली देते हैं बॉक्स इस परब से बॉटा है कियो जाता है फाथी केबल द हम ऐसी प्रम अंधिर मिल जाता कर आपको की टारप से हैंक धियु उवस्ट हुच फर यर और और यह सभाँखता रहे से वվर देखने मेला है अब डेखते इसका क्या को से व ATूत है क्या क्या फंक्शन्स है एइसके यह चोटा सा मैनुल देखने मिलता है जिसमें हमें इसके मेन यूनिट के बारे में देखने मिला है और रिमोट कंट्रोल के बारे में देखने मिला है और यह है इसका चोटा सा रिमोट जो इसका बहुत ही जाधा लग रहा यार और बहुत ही जाधा है्ली इसमें हे आप देखी सकते हो इसमें बहुत सारे марशिस में आ लॉल्म के लिए है और दूसरा ये speakers के connect कर निक लिया है क्योंकि ये जो डलकेट का stereo है ये आप चार speakers के साथ connect कर सकते हो तो आपको music में कोई भी दिखकत नहीं होने वाला आप music को अच्छे से enjoy करने वालो हो जब आप कार में travel कर रहे हो अब इसके front panel को देखते हैं इसमें दूकेट का साइन है और ये box के अंदर आता है और बहुत ही ज्यादा premium लग रहा है अब देखी सकते हो कि इसमें डिस्पले है और ये इसमें तो होगया इसके front panel की बात अब देख लेते हैं में यूनिट में क्या है यह इसका main unit esthetic unboxing है भाई यह है सका main unit और इसकी PCI में देखने मिल जाता हैemy in all these इसके lift is power connector भी है और speakers के लिए भी है औरicias और इसके connections बहुत जादा easy है तो मैं दिखा देता हूँ आपको और आप देखी सकते हो इसमें आप SD card भी connect कर सकते हो SD card डाल सकते हो और यह वाला जो है इसके front panel को connect करने के लिए है और इसके connections बहुत ही ज़्यादा easy है यार मैं आपको connect करके दिखा भी देता हूँ यहाँ लेबल भी किया गया है कि पहले आपको यह वाला इंसर्ट करना है उसके बाद प्रेस करना है जैसे कि यह ऐसे हो गया अब देखी ज़्यादा easy है और यह बहुत ही ज्यादा compact रोब ज्यादा अच्छा लगता है हैंडी भी है और आप जब इसको फिट करोगे तो आपको कार में बहुत ही ज्यादा अच्छा experience मिलने वाला music का और इसके जो बैक में है यह भी मैं आपको connect के दिखा देता हूँ यह वाला जो है यह इसके speakers के लिए है जो कुछ ऐसे लग जाता है और यह दूसरा होला इसके मेन पावर के लिए जो कुछ ऐसे लग जाता है और यह बहुत ही इजी है भाई फिट करना अब देखी सकते हो यह पूरा यूनिट और यह इसका remote और यह इसका cable और अगर बात करें यह तो यह इसमें पोर्ट भी दिया गया है जहां लगा सकते हैं और आप चाहो तो इसको एक्षालिक किसी में भी इंसेट कर सकते हो जैंज और अब करना पसंद करते हो तो यह आपको बहुत है जादा अच्छा लगेगा यार आपके पूरी जर्नी में यह आपको साथ देगा अच्छे म lle olur करना में अच्छा अच्छा न चाहिए और अगर आपको वीड़े पसंदॉन आपको आगК चाहिए आग गी है तो आब स्ज्ञें कि